Good morning, I am irshad sir, SCA FAMILY में आपका स्वागत करता हूँ बेटा। तो बेटा हमने कल के फर्स्ट लेक्चर में सेकंड चैप्टर स्टार्ट किया है Motion in straight line, जिसका हमने बेसिक इंट्रोडक्शन कल ले लिया था। मोशंस वगैरह क्या होता है, उसका टाइप्स क्या होता है, रेस्ट क्या होता है, पोजीशन क्या होता है, डिटेल चर्चा हमने कल के लेक्चर में की थी बेटा। तो आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम distance and displacement इसके ऊपर आज बात करने वाले हैं, इसके एग्जाम्पल डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए फिर एकदम नोटबुक पे निकाल लीजिए, एंजॉय करने का टाइम स्टार्ट हो चुका है, तो फिर स्टार्ट करते हैं। तो देखो, distance displacement समझने के पहले हमें एक क्वांटिटी समझनी पड़ेगी, वो है आपका पॉइंट ऑब्जेक्ट। फिजिक्स में पॉइंट ऑब्जेक्ट क्या होता है ये पहले हमें समझना पड़ेगा। जब तक हम ये नहीं समझेंगे फिर आगे कुछ चीज़ें समझ में नहीं आएंगी बेटा। तो देखो, if the size of object, the size of object is much less than, much less than distance covered by it. Okay, कोई ऑब्जेक्ट है उसकी जो साइज है वो बहुत कम है जितना वो distance ट्रैवल कर रहा है उसके कंपैरिजन में। मतलब मान लो अगर मैं बात करता हूँ बेटा अर्थ की, तो अर्थ किसके अराउंड में घूमता है सबको पता है, सन के अराउंड में घूमता है। किसके अराउंड में घूमता है? सन के अराउंड में। तो यहाँ पे जो अर्थ की जो साइज है वो बहुत ही छोटी है एज कंपेयर टू जो वे distance ट्रैवल कर रहा है बेटा। तो ये जो distance ट्रैवल कर रहा है ये बहुत ज़्यादा distance ट्रैवल कर रहा है बेटा। तो उसके साइज के कंपैरिजन में distance बहुत ज़्यादा है और साइज बहुत ही कम है। उस केस में हम इस अर्थ को क्या कहेंगे बेटा? पॉइंट ऑब्जेक्ट। क्या कहेंगे? पॉइंट ऑब्जेक्ट। तो पॉइंट ऑब्जेक्ट यानी क्या, आपको बस इतना चेक करना है, जो भी ऑब्जेक्ट रहेगा वो जो distance ट्रैवल कर रहा है वो अगर बहुत ज़्यादा है उसके साइज से, तो हमें क्या समझना है बेटा, वो जो ऑब्जेक्ट है कैसा ऑब्जेक्ट है? पॉइंट ऑब्जेक्ट। समझ में आ रहा है सबको? ठीक है, अभी हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट distance. क्या स्टार्ट करेंगे बेटा? Distance. Distance क्या होता है इसके तरफ सबने ध्यान देना बेटा। ओके, तो हम distance को लिखते हैं, it is a path of travel by object. It is a path of travel by object. Object ने जो पाथ ट्रैवल किया है उसे हम क्या कहते हैं बेटा? Distance. It is a scalar quantity. It is a scalar quantity. Distance एक स्केलर क्वांटिटी होता है बेटा। अभी आप लोग बताएंगे सर स्केलर क्या होता है, इसीलिए मैं पूरा स्केलर वेक्टर पढ़, पढ़ा चुका आपको। स्केलर वेक्टर एक बार देख लीजिए, मतलब आपको पता ही है स्केलर मतलब जिसके पास डायरेक्शन नहीं होती है। ठीक है, it is denoted by D, SI unit metre, CGS unit centimetre. थोड़ा सा बेसिक मैंने distance के बारे में बताया है और डिटेल चर्चा हम बाद में करने वाले हैं। फिलहाल distance क्या होता है देखो, it is a path of travel by object. Object जो पाथ ट्रैवल कर रहा है उसे हम क्या कहते हैं, distance. समझने के लिए बोर्ड के ऊपर ध्यान देना है सबको। हमारे पास एग्जाम्पल है, मान लो कोई ऑब्जेक्ट ए टू बी गया 360 मीटर, 300 मीटर सॉरी, और रिटर्न आया, ये देखो ए टू बी गया 300 मीटर और सी पे रिटर्न आया 240 मीटर, ठीक है बेटा, ओके। तो आपका एक ऑब्जेक्ट है जो ए से लेके बी गया है एंड देन रिटर्न बी से लेके सी आया है। तो इस केस में हमको बताना है बेटा हमने कितना distance ट्रैवल किया है, ऑब्जेक्ट ने क्या पाथ ट्रैवल किया बेटा। तो देखो यहाँ से यहाँ पे 300 और यहाँ से यहाँ पे 240, मतलब 300 प्लस 240 इज इक्वल टू कितना आ गया बेटा, 540, बरोबर है। तो distance कितना आया, 540, क्योंकि distance का डेफिनेशन क्या है बेटा, path of travel by object. Object ने क्या पाथ ट्रैवल किया है, हाँ इधर हमें कुछ लेना देना नहीं है, ऑब्जेक्ट का डायरेक्शन चेंज हुआ है, क्योंकि distance एक स्केलर क्वांटिटी है ना, तो डायरेक्शन का हम सोचेंगे नहीं, बस हम क्या करेंगे distance को ऐड करते चलेंगे, ऐड करते चलेंगे, जितना पाथ ट्रैवल किया है उसको ऐड करते चलेंगे बेटा। और एक एग्जाम्पल है हमारे पास, मान लो कोई ऑब्जेक्ट पी टू क्यू गया है, P to Q 360 मीटर, ओके। तो first case P to Q, P to Q के लिए बेटा distance बताना है, पी टू क्यू के लिए distance बताना है बेटा, कितना आ जाए बेटा, 360 मीटर, क्योंकि कितना पाथ ट्रेवल किया बेटा, 360 मीटर। अब मैं कहूंगा P to P, P to P मतलब पी से लेके वो क्यू आया और देन अगेन क्यू से लेके वो पी आया, बरोबर है। इसका मतलब होता है पी टू पी, मतलब यहाँ से यहाँ गया और फिर रिटर्न यहाँ पे आ गया। तो अब सबको पता ही चल गया है distance कितना आएगा, 360 प्लस 360 दैट इज 720 मीटर। आ रहा है समझ में? देखो यहाँ पे भी डायरेक्शन चेंज हुआ है, डायरेक्शन चेंज हुआ है तो हमें उससे कुछ लेना देना नहीं है, हमें उससे कुछ लेना देना नहीं है। क्यों लेना देना नहीं बेटा? क्योंकि distance एक स्केलर क्वांटिटी है, डायरेक्शन के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा, हम उसको सिर्फ क्या करेंगे, ऐड करेंगे, जैसा पाथ वो चलेगा उसको हम ऐड करते चलेंगे, ठीक है। आ रहा है समझ में? इतना लिख लो। अभी देखो, अभी मैं और एक एग्जांपल लेता हूँ। मान लो एक ऑब्जेक्ट है ए पॉइंट से लेके सर्कल में घूम रहा है 2 मीटर, ओके 2 मीटर बोलो या फिर आर रेडियस है, ओके, सर्कल में घूम रहा है और इसने सपोज <clears throat> अब इसमें हम सपोज इंटरेस्टिंग लेंगे, देखो इसमें सपोज पहला केस लेंगे हम, ऑब्जेक्ट ए से लेके ए आया बेटा, ए से लेके ए मतलब उसने एक सर्कल चला, ए से लेके ऐसा चला। सपोज ऑब्जेक्ट सर्कुलर पाथ में चल रहा है, आपको distance कितना ट्रैवल किया ये बताना है। तो ए से लेके वो फिर से कहाँ पे आया है, ए पे, एक सर्कल कवर किया है। तो बेटा यहाँ पे अगर distance बताना है तो थोड़ा सोच के देखो, ए से लेके ए मतलब एक सर्कल, एक सर्कल मतलब इतना चला है वो, इतना यानी क्या, इस सर्कल का बेटा सरकमफ्रेंस कितना चला है वो, इस सर्कल का सरकमफ्रेंस। तो सभी को पता है सर्कल का सरकमफ्रेंस क्या होता है, टू पाई आर होता है बेटा। क्या होता है, टू पाई आर। मतलब कोई ऑब्जेक्ट अगर एक सर्कल चल रहा है, कोई ऑब्जेक्ट एक सर्कल चल रहा है, मतलब वो कितना distance ट्रैवल कर रहा है, टू पाई आर। हम बात करेंगे ए से लेके बी, ए से लेके बी, ए से लेके बी यानी हाफ सर्कल बेटा, ए, ए से लेके बी यानी क्या, हाफ सर्कल। तो हाफ सर्कल में distance क्या रहेगा, एक सर्कल में कितना था, टू पाई आर, तो हाफ सर्कल में डिवाइड बाय हम क्या करेंगे बेटा, टू, तो आपका आ जाएगा पाई आर। तो बताओ मुझे अभी एक सर्कल में हम कितना distance ट्रैवल करते हैं बेटा, टू पाई आर, और हाफ सर्कल में कितना ट्रैवल कर रहे हैं बेटा हम, पाई आर, ठीक है, कितना कर रहे हैं, पाई आर, ठीक है। आ, अगर यहाँ पे कोई पॉइंट है आपका, ये भी रेडियस आर है आपकी, यहाँ पे सी पॉइंट है। अब ये देखो तीसरा कंडीशन मैं ले रहा हूँ, ए से लेके सी इतना ही अगर चला है तो ये हाफ सर्कल का भी हाफ सर्कल हो गया। हाफ सर्कल का हाफ सर्कल, इसे हम बोलेंगे क्वार्टर सर्कल। इसे क्या कहेंगे हम, क्वार्टर सर्कल। तो इसका distance कैसा निकालना है देखो, एक सर्कल का टू पाई आर, तो हाफ सर्कल का कितना आया, पाई आर, मतलब इसका हाफ किया। अभी इसका भी हाफ हो रहा है तो हमें इसका हाफ करना पड़ेगा, मतलब कितना आ जाएगा बेटा, पाई आर बाय टू। आया समझ में सबको? एक सर्कल का कितना है, टू पाई आर, हाफ सर्कल का पाई आर, और क्वार्टर सर्कल का कितना आ गया, पाई आर बाय टू। मतलब जो इतना पोर्शन है बेटा, इतना, इतना पोर्शन का कितना है, पाई आर बाय टू, और इतना पोर्शन का pi r by two. Pi r by two plus pi r by two is equal to क्या आ जाएगा, पाई आर। अगर मान लो यहाँ पे एक पॉइंट ले लूँ मैं, डी पॉइंट ले लेता हूँ, चलो फोर्थ वाला, ए से लेके डी की बात करते हैं, ए से लेके डी। अब ए से लेके डी मतलब ऐसा नहीं, हम ऐसा चल रहे हैं ना, ऐसा चले होते तो फिर से कितना आया होता, पाई आर बाई टू, क्योंकि वो क्वार्टर सर्कल बन गया होता, बरोबर है कि नहीं है। पर अभी कितना बन रहा है, one two three, three portion आ रहे हैं। एक पोर्शन कितना है बेटा, पाई आर बाई टू, तो थ्री पोर्शन कितना आ जाएगा, three pi r by two. आ रहा है समझ में, ठीक है ना। एक circle two pi r, half circle pi r, Quarter circle pi r by two, three quarter circle three pi r by two, ठीक है ना। तो यहाँ से हम कितने भी सर्कल चलो, हाँ हम इसका आसानी से निकाल सकते हैं। तो आप मेन क्या है देखो, ये कंप्लीट सर्कल का एक ध्यान में रखो और एक क्वार्टर सर्कल का ध्यान में रखो। यहाँ से फिर आपको कितने भी सर्कल दे दो, ढाई सर्कल दो, तीन सर्कल दो, साढ़े तीन सर्कल दो, कैसा भी दो, हम उसका आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। आ रहा है समझ में सबको? हाँ चलना है अभी। अभी distance सबको समझ में आ गया है ना क्या है, तो कुछ भी नहीं है। Distance क्या है, सिर्फ हमें एक क्वांटिटी ऐसी है जो path of travel by object है और उसे हमें ऐड करना है। इसके ऊपर और एग्जाम्पल आने वाले हैं, चलो बता ही देता हूँ, आप लोग वैसा मानेंगे नहीं। मान लो एक ऑब्जेक्ट बेटा ए से बी गया 4 मीटर एंड देन सी आया 3 मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे हमें distance बताना है। तो फर्स्ट केस ए से बी में कौन बताएगा मुझे, ए से बी वाला, ए से बी वाले जर्नी में कितना distance ट्रैवल किया ऑब्जेक्ट ने, सबको आंसर आ गया कितना, 4 मीटर। अभी बी टू सी की बात करता हूँ बेटा, बी टू सी में भी सबको आंसर आ गया, कितना है बताओ बेटा, 3 मीटर, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट है ए से लेके सी बताओ बेटा, ए से लेके सी, ए से बी कितना चला है 4, और बी से सी कितना चला है 3, मतलब सीधा सीधा ऐड करेंगे ना, डायरेक्शन से को थोड़ी देखने वाले हैं, वो वेक्टर क्वांटिटी है ही नहीं, distance एक स्केलर क्वांटिटी है, तो हमें डायरेक्शन से कुछ लेना देना नहीं है, हम उसे क्या करेंगे, ऐड करेंगे बेटा। ओके लिख लीजिए। अभी देखिए, अभी हमारे एक क्वांटिटी बचा है Displacement, क्या बचा है, Displacement। Okay, it is a shortest distance between starting point and ending point, ठीक है। क्या होता है Displacement, shortest distance between starting point and ending point, ठीक है। So it is a vector quantity, very interesting. Vector आ गया है तो डरने की जरूरत नहीं है, कि वेक्टर थोड़ा डराता है बच्चों को क्योंकि डायरेक्शन के ऊपर डिपेंड कर रहा है, बट इसको भी सिंपल कर देंगे, ठीक है। बाकी it is denoted by S. उसके बाद क्या आएगा बेटा, एसआई यूनिट सबको पता है क्या आएगा, मीटर, सीजीएस यूनिट सेंटीमीटर, क्योंकि आफ्टर ऑल एक distance है ना, शॉर्टेस्ट हुआ तो क्या हुआ, है तो distance, तो उसका यूनिट बदलने वाला है क्या बेटा, कहाँ बदलने वाला है, ठीक है। जब तक मैं एग्जांपल लूँगा नहीं आप लोग कुछ खुश होंगे नहीं, मुझे पता है। चलो फिर एग्जाम्पल थ्रू समझाता हूँ, देखिए अभी का एग्जांपल लेते चलो, A B C, A to B कितना गया ऑब्जेक्ट 4, और बी टू सी कितना गया 3। ओके बेटा, अभी इस केस में हमें बताना है बेटा Displacement. तो Displacement को अच्छे से फोकस करना, shortest distance between starting point and ending point. तो ऑब्जेक्ट कितना चला, कैसा चला, हमें कुछ लेना देना नहीं है। हम क्या करेंगे, starting point ending point इसको जोड़ेंगे बेटा, starting point ending point इसको जोड़ेंगे, ट्रायंगल बन गया तो सबको पता है ये साइड कितनी आती है 5। तो बेटा यहाँ पे जो Displacement आ गया आपका, ये कितना आया बेटा 5 मीटर। कितना आया बेटा 5 मीटर। इसका डायरेक्शन बताना है तो हम बता सकते हैं, कैसा रहेगा बताओ, ए से लेके सी, क्योंकि Displacement एक वेक्टर क्वांटिटी है और वेक्टर आया मतलब डायरेक्शन आया। तो सबको समझ में आया हमने कैसा फाइंड किया, ठीक है। मैं आपको बहुत सारे एग्जाम्पल बताता हूँ, आपको समझ में आएंगे। जो एग्जाम्पल हमने अभी लिए थे वही एग्जाम्पल हम लेंगे, ठीक है, ये लेंगे हम। तो अभी देखो बेटा, फर्स्ट केस लेता हूँ मैं, पी से लेके क्यू तक। अभी देखो ये बहुत अच्छा केस है, पी से लेके क्यू मतलब ये स्ट्रेट लाइन पाथ है बेटा। कैसा पाथ है, स्ट्रेट लाइन पाथ। और पाथ कैसा है बेटा, सिंगुलर। पाथ कैसा है, सिंगुलर। तो सबको पता है यहाँ पे distance तो 360 रहेगा, उसमें कुछ दो राय नहीं है, distance तो 360 रहेगा, बट यहाँ पे Displacement भी 360 रहेगा बेटा। ये इंटरेस्टिंग है क्योंकि Displacement का डेफिनेशन क्या है, हमें चेक करना है starting point ending point. तो यहाँ पे starting point कौन है मेरा, पी, ending point कौन है, क्यू। तो इसका distance, इसमें का शॉर्टेस्ट distance कितना है, 360 मीटर, तो वो कितना है Displacement 360। कहने का मतलब ये है distance and Displacement सेम भी आ सकता है। कब आ सकता है, जब ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में फॉरवर्ड पाथ चल रहा है बस, या फिर बैकवर्ड पाथ चल रहा है, मतलब एक सिंगल पाथ की बात हो रही है, यूनिडायरेक्शनल पाथ की बात हो रही है, उस केस में आपका Displacement और distance दोनों भी कैसा रहेगा, सेम। हाँ, यही मैं थोड़ा ट्विस्ट क्रिएट करता हूँ, पी से लेके पी ले लो बेटा, आप बताओ Displacement, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, चलो बताओ जल्दी से। ऑब्जेक्ट पी से लेके पी आया, distance मुझे पता है, आपको पता है, उसमें कोई बात नहीं। Displacement बताओ कितना है, क्या है Displacement हमारा, starting point ending point. Starting point भी बेटा पी है, ending point भी पी है। जब starting ending point सेम हो तो ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। Displacement कितना आएगा बेटा, जीरो आएगा। कितना आएगा, जीरो। चलो अभी एक लास्ट वाले एग्जाम्पल आपके लिए बताता हूँ, सर्कल्स वाले, ठीक है। ये ए है हमारा, ये हमारा पॉइंट बी है, ठीक है, और इसकी रेडियस कितनी है, आर। रेडियस कितनी है, आर। इसमें ज़्यादा केस नहीं बताऊंगा, दो ही बताऊंगा। पहला केस ए से ए बताओ, चलो ए से ए, मुझे पता है सब बच्चों का आंसर आता है, फिर भी एक बार कमेंट करके बता दीजिए, ठीक है। ए से ए, ऑब्जेक्ट ए से ए चला मतलब एक सर्कल चला। अभी मैं distance की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं Displacement की बात कर रहा हूँ। तो ए से ए मतलब starting point सेम है, ending point सेम है, तो सबको पता है, ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। Displacement कितना है बेटा, जीरो। ए से लेके बी, अभी ए से लेके बी वाला केस मैंने आपको अभी बताया distance में। ए से लेके बी मतलब हाफ सर्कल, हाफ सर्कल का distance आपको पता है कितना आता है, हम्म, पाई आर आता है, राइट। हाफ सर्कल का distance कितना आएगा, ये distance कितना आएगा, ये पाई आर आएगा ना। मुझे क्या फाइंड करना है, Displacement फाइंड करना है। यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज होने वाले, Displacement मतलब क्या, starting point ending point में का शॉर्टेस्ट distance. तो starting point कौन है बेटा, ये है, ending point ये है, तो ये जो लाइन रहेगी बेटा वो रहेगा मेरा Displacement. आई बात समझ में? तो Displacement कितना है बेटा यहाँ पे, टू आर। सबको समझ में आ ही गया होगा, ठीक है ना। चलो यहाँ पे एक पॉइंट लेते हैं, सी पॉइंट है, ये भी रेडियस आर है और ये पॉइंट सी है, ठीक है, सी पॉइंट। ए से सी में बताओ, वेरी इंटरेस्टिंग। ए से सी हम ऐसा चले होंगे तो वो थ्री क्वार्टर है, थ्री क्वार्टर मतलब क्या, three pi r by two. Displacement पढ़ा रहा हूं मैं अभी, अभी distance छोड़ दो, distance सबको समझ में आ गया। Displacement क्या है, ए से लेके सी मतलब ये है बेटा, ये जोड़ना पड़ेगा मुझे, ठीक है। हाँ, हमें शॉर्टेस्ट स्ट्रेट लाइन distance लेना है बेटा। तो देखो ये आर है, ये आर है, तो सबको पता ही चल गया ये कितना है, रूट टू आर है। अभी पाइथागोरस प्रमेय तो पढ़ाने नहीं आया हूँ मैं, इतना तो सबको आता है। इसका स्क्वायर करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, अंडर रूट टू आर। यहाँ पे भी अगर हमारा पॉइंट रहा होता तो ऐसा जोड़े होते और वो कितना आया होता हमारा, under root of two R. तो देखो ऑलमोस्ट distance और Displacement के एग्जाम्पल हमारे कवर हो चुके हैं, एक बार इसे लिखेंगे। पहला पॉइंट, तो देखो बेटा सिंगुलर पाथ में, सिंगुलर पाथ में distance is always equal to Displacement, distance is always equal to Displacement. जब भी कोई सिंगल पाथ रहेगा वहाँ पे distance is equal to Displacement. हमने अभी एग्जांपल देखा था ना, जैसे ए टू बी की अगर बात करें तो ऑब्जेक्ट ए टू बी अगर हंड्रेड गया है तो यहाँ पे Displacement भी हंड्रेड रहेगा और Displacement distance भी हंड्रेड रहेगा, राइट, ओके, ठीक है, ओके। सेकेंड केस आपको ध्यान में रखना है, जैसे distance इक्वल तो आ गया Displacement को, बट सेकेंड चीज़ आपको ध्यान में रखना है, distance is always greater than to the Displacement. या तो इक्वल आएगा या तो ग्रेटर देन आएगा। Distance is greater than equal to the Displacement. जितने भी एग्जाम्पल लिए आप उस पर फोकस कर सकते हैं। यहाँ पर distance कितना आया हमारा, सेवन, और Displacement कितना आया, फाइव। तो डेफिनेशन में भी दिया है displacement it is the shortest distance, मतलब Displacement हमेशा कम रहता है बेटा और distance कैसा होता है, ज़्यादा। तो distance is always greater than equal to the displacement. आप कोई भी एग्जांपल ले सकते हैं। आप यहाँ पे अगर कोई पॉइंट सी ले लो, ये 50 चला फिर से, तो यहाँ पे distance 100 और 50 कितना हो गया, 150। लेकिन Displacement मतलब ये जो distance रहेगा starting point and ending point, मतलब 50, बराबर है क्या नहीं? हाँ, तो ये आपको रिलेशन समझना है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट हम इसके बारे में जानेंगे। जो डी रहेगा बेटा ये हमेशा पॉजिटिव रहेगा, डी हमेशा क्या रहेगा, पॉजिटिव। लेकिन जो हमारा यस है बेटा वो पॉजिटिव भी रह सकता है, निगेटिव भी रह सकता है और जीरो भी रह सकता है। मैंने आपको एग्जाम्पल बताया है, उसमें जीरो वाला और पॉजिटिव वाला बताया, निगेटिव वाला और आगे बताऊंगा, हमें और एग्जाम्पल डिस्कस करने हैं, ठीक है। Displacement पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है। आ रही बात समझ में सबको? तो बेटा ये लिखने के बाद अभी एग्जाम्पल की तरफ ध्यान देना है, थोड़े से एग्जाम्पल हमारे बाकी हैं उसके ऊपर ध्यान देना है। देखो यहाँ पे दिया है एक पार्टिकल है आपका, ओके, यह पार्टिकल आपका सर्कल में मूव कर रहा है, यहाँ पे ए दिया है, यहाँ पे बी दिया है, ठीक है, और यहाँ पे आपका एंगल दिया है बेटा थीटा, ठीक है, ओके, और इसकी रेडियस दी है यहाँ पे आर, ठीक है ना। ठीक, आपका पार्टिकल है, इसके रेडियस यहाँ पे आर दी है और ये ए टू बी मूव कर रहा है। कैसा मूव कर रहा है, ए टू बी, ठीक है बेटा। तो इस केस में, और आपको थीटा दिया है, थीटा कितना दिया है, 60 डिग्री, राइट, और रेडियस दी है क्या, नहीं। तो अब इस केस में देखो, इस केस में मुझे क्या करना है बेटा, distance और Displacement फाइंड करना है। समझ में आ गया सबको क्वेश्चन? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, थोड़े एक दो क्वेश्चन ले लेता हूँ। एक आपका पार्टिकल सर्कल में घूम रहा है देखो, और गया ए टू बी, तो आपको distance बताना है और Displacement भी बताना है। तो देखो distance मतलब ये है आपका ए बी। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है बेटा, एक फॉर्मूला सबको पता होता है, एंगल इज इक्वल टू क्या होता है, आर्क अपॉन रेडियस होता है। तो एंगल कितना है बेटा हमारा, 60 है। आर्क मतलब कितनी है इसकी, ये आर्क हम इसे कहेंगे ए बी, और रेडियस कितना है बेटा, आर है। तो यहाँ से ए बी कितना आ जाएगा बेटा, आर सिक्सटी, कितना आ जाएगा, आर सिक्सटी, राइट। आर का वैल्यू पता नहीं है, अब आर का वैल्यू जो भी रहेगा वो रहेगा, और यहाँ पे 60 डिग्री। इसको रेडियन में करना है तो रेडियन में भी कर सकते हैं। तो A B is equal to 60 का रेडियन सबको पता है कितना होता है, पाई बाय थ्री, कितना होता है, पाई बाय थ्री, ये तो पता है ना सबको वगैरह। चलो अभी हमें क्या निकालना है बेटा, Displacement निकालना है। क्या निकालना है, Displacement. तो Displacement का सबको मैंने डेफिनेशन क्या दिया, देखो हमें starting point और ending point में का शॉर्टेस्ट distance लेना है। शॉर्टेस्ट distance मतलब ये वाला, ऐसा नहीं लेंगे, ये लेंगे। तो यहाँ पे देखो एक ट्रायंगल बन गया, ये हमारा ए बी, तो ये हमारा Displacement रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एंगल कितना हमारा 60, यहाँ पे एक पॉइंट ले लेता हूँ ओ, और ये सबको पता है ये क्या है बेटा, रेडियस है। तो अब मुझे आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे ओ ए जो है और ओ बी जो है ये दोनों इक्वल टू क्या है बेटा, रेडियस। मतलब ये दोनों भी साइड्स कैसी है बेटा, सेम है। दोनों भी साइड्स कैसी है बेटा, सेम है। अगर ये दोनों साइड सेम है बेटा तो ये दोनों एंगल भी कैसे रहेंगे, सेम रहेंगे। ये दोनों एंगल भी कैसे रहेंगे, सेम। मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं एंगल जो ओ ए बी है और एंगल जो ओ बी ए है, दोनों एंगल कैसे रहेंगे बेटा, सेम। ये थोड़ा ज्योमेट्री है, दोनों साइड सेम है, दोनों एंगल सेम है, तो आपका ए बी भी जो रहेगा बेटा, ए बी भी जो रहेगा वो भी साइड जो रहेगा वो इनको ही इक्वल रहेगा, मतलब वो कितना रहेगा, आर। पता है ना सबको, अगर दो साइड सेम है और हमारी ये एंगल सेम है तो ये वाली साइड जो है इस साइड्स को कैसे रहेंगे बेटा, इक्वल रहेंगे। मतलब हमारा जो ए बी आया कितना आया बेटा, आर आया। अभी ए बी मतलब क्या है मेरा, देखो ए बी मतलब ये वाली ए बी की बात कर रहा हूँ, मतलब S, S is equal to क्या आया, आर। मतलब Displacement आ गया है आर, और जो distance है ये वाला ए बी जो है ये हमारा distance था बेटा, ये कितना आया है, आर पाई बाय थ्री। आया सबको समझ में? इसको अच्छे से नोट डाउन कर लो, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था ये, ठीक है ना। अब एक लास्ट क्वेश्चन आपका करवाने वाला हूं मैं, फिर हम स्टॉप करने वाले हैं। तो देखो बेटा एक क्वेश्चन की तरफ ध्यान देना है सबने, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आता है पेपर में। ये ग्राउंड है, एक व्हील है बेटा और इसका रेडियस है आर, इसका रेडियस कितना है आर, और इनिशियली ये ग्राउंड के पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट में है, इसे हम पॉइंट ए कहेंगे, राइट। अब ये व्हील अगर फॉरवर्ड हाफ चल रही है, कितना चल रही है, फॉरवर्ड हाफ, तो Displacement का वैल्यू बताओ, ठीक है। बोर्ड के ऊपर ध्यान देना है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हमारे पास एक व्हील है, ओके, अरे व्हील कितना चला है बेटा, फॉरवर्ड हाफ चला है, कितना चला है, फॉरवर्ड हाफ। फॉरवर्ड हाफ की बात करते हैं हम तो अब ये व्हील यहाँ पे आ गया होगा आपका फॉरवर्ड हाफ चल के, तो सोचो आप आधा चला है मतलब समझ पा रहे हैं ऐसा, तो ये पॉइंट किधर जाएगा बेटा, ऊपर आ जाएगा। ये पॉइंट हमारा ऊपर आ गया, तो ये ए का ही नया पोजीशन है, इसको मैं ए डैश बोलता हूँ, ठीक है बेटा। अगर ये रेडियस आर है तो ये भी कितना है बेटा, आर, और ये भी कितना है बेटा, आर। अभी मुझे बताओ फॉरवर्ड हाफ, फॉरवर्ड हाफ मतलब ये हाफ सर्कल चला बेटा। अभी हाफ सर्कल मैंने आपको बताया कितना होता है, फुल सर्कल यानी कितना distance होता है, टू पाई आर, तो हाफ सर्कल यानी कितना होता है बेटा, पाई आर। मतलब ये जो distance चला है बेटा वो कितना चला है, पाई आर। क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, ये distance वो चला है पाई आर, और ये आप देख पा रहे हैं आर और आर कितना है, टू आर। हमको क्या चाहिए बेटा, Displacement। Starting point कौन है, ए, ending point कौन है, ए डैश। मतलब बेटा इसको अगर जोड़ेंगे, ठीक है, सॉरी, इसको अगर जोड़ेंगे ए एंड ए डैश, तो ये मेरा Displacement रहेगा। तो यहाँ से सबको पता है एस इज इक्वल टू क्या आएगा बेटा, पाइथागोरस अप्लाई किया तो इस साइड का स्क्वायर प्लस इस साइड का स्क्वायर, ठीक है। तो बताओ अभी जल्दी जल्दी एस इज इक्वल टू कितना आएगा, ये आ जाएगा पाई स्क्वायर आर स्क्वायर और ये आ जाएगा टू का स्क्वायर फोर आर स्क्वायर। तो यहाँ से बेटा क्या कॉमन निकलेगा, आर स्क्वायर आ जाएगा पाई स्क्वायर प्लस फोर। सो बेटा आर का स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा आर और ये रूट के अंदर बचेगा आपका पाई स्क्वायर प्लस फोर, ठीक है। तो देख लो ये था आपका क्वेश्चन, ठीक है ना। अभी यहाँ पे <clears throat> आर की वैल्यू दी है तो प्लेस कर लेते हैं। आर का वैल्यू दिया है उन्होंने वन मीटर, तो आर का वैल्यू वन मीटर अगर लिया हमने तो आर का वैल्यू वन, तो क्या बचेगा बेटा, पाई स्क्वायर प्लस फोर, ठीक है। आर का वैल्यू नहीं दिया तो ऐसा, दिया तो ऐसा। तो फाइनल Displacement कितना आया बेटा हमारा, pi square plus under root में पाई स्क्वायर प्लस फोर। तो ये क्वेश्चन हमारा, हमें बहुत बार पूछा गया है। तो ठीक है बेटा, ये था Motion in straight line के ऊपर सेकेंड लेक्चर, ठीक है ना, और जिसमें हमने distance, Displacement, उसका थ्योरी प्लस एग्जाम्पल अच्छे से कवर कर चुके हैं, ठीक है बेटा। तो अभी दो लेक्चर तो हमारे हो चुके हैं, अभी धीरे धीरे आपका स्पीड आएगा। कल का लेक्चर जो रहेगा जो स्पीड के ऊपर रहेगा, स्पीड का हम थ्योरी पढ़ेंगे, एग्जाम्पल पढ़ेंगे, डिटेल में स्पीड पढ़ेंगे। फिर नेक्स्ट लेक्चर में वेलोसिटी आएगा, उसे डिटेल में पढ़ेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में एक्सेलरेशन आएगा, उसे डिटेल में पढ़ेंगे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, पढ़ना तो हमें है, ठीक है ना। तो उसे किसमें, उसमें किसी को ऐसी टेंशन लेने वाली बात नहीं। रोज़ का एक लेक्चर करना है, अच्छे से लिखना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, नहीं आया तो पूछना है, बाकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बहुत से बच्चे मुझे बता रहे थे, सर आप बहुत ही सीरियस होके पढ़ा रहे हो, थोड़ा सा आप कॉमेडी करो, ऐसा करो वैसा करो। तो बेटा धीरे धीरे हम कॉमेडी भी शुरू करेंगे। अभी हमारा पढ़ने का टाइम है, एक बार मैं आपको मेरी क्वालिटी आप तक मतलब पहुँचा दूँ तो अब हम धीरे धीरे मजाक भी करने वाले, मज़े भी करने वाले। वैसे कोई बड़ी बात नहीं है, मजाक करना ऐसे ज़्यादा कुछ बड़ी बात नहीं है, बट मैं ये सोच रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास मैं टीचिंग लेके आऊँ। तो ठीक है, मजाक से याद आया तो आपको एक सुना देता हूँ जोक, ठीक है ना। तो एक बार हुआ क्या बेटा, अच्छे से जोक की तरफ ध्यान देना। एक बार हुआ क्या, एक लड़का था वो मिलिट्री में जाना चाहता था। एक लड़का था बेटा, वो मिलिट्री में जाना चाहता था। तो ऐसे ही लाइन में लग गया, जहाँ पे मिलिट्री का भर्ती चल रहा था वहाँ पे वो लाइन में लग गया। वहाँ पे उसे एक पर्सन था, उसने पूछा तू ये लाइन में क्यों खड़ा है? उसे एक बंदे ने क्या सवाल किया, तू ये लाइन में क्यों खड़ा है? तो वो कहता है अगर मैं इस लाइन में खड़ा रहूँगा तो यहाँ पे मेरा मिलिट्री में सिलेक्शन होगा या फिर नहीं होगा बोले। मतलब वो कहता है अगर मैं इस लाइन में खड़ा रहा तो दो बातें होंगी, उसमें एक रहेगा मैं एक तो उसमें सेलेक्ट होगा या फिर नहीं होगा। अगर नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, अगर मैं मिलिट्री में सेलेक्ट हुआ तो दो बातें होगी। समझ रहे हैं जोक को? कितने बातें होगी? दो बातें होंगी, या तो मुझे जंग लड़ने को भेजेंगे या फिर नहीं भेजेंगे। नहीं भेजा तो कोई बात नहीं, लेकिन मुझे जंग लड़ने को भेजा तो बेटा दो बातें होगी, ठीक है। कितने बातें होगी? दो बातें होगी, या तो मैं दुश्मन को मारूंगा या दुश्मन मुझे मारेंगे। मैंने दुश्मन को मारा तो कोई बात नहीं, लेकिन दुश्मन ने मुझे मारा तो दो बातें होगी, या तो मुझे जलाएंगे बोले या फिर मुझे बुझाएंगे। मुझे जलाया तो कोई प्रॉब्लम नहीं बोले, लेकिन मुझे अगर बुझाया तो दो बातें होगी।
आग मुझे बुझाया तो दो बातें होगी, उस जहाँ मुझे बुझा रहे हैं वहाँ पे एक, आ, प्लांट आएगा या फिर नहीं आएगा। अभी प्लांट नहीं आया तो कोई बात नहीं बोले, लेकिन अगर आया तो दो बातें होगी, या तो उससे साबुन बनेगी बोले या फिर नहीं बनेगी। साबुन सोप होता है ना, या तो बनेगी या फिर नहीं बनेगी। नहीं बताया, नहीं बना तो कोई बात नहीं, लेकिन बना तो दो बातें होगी, या तो उससे लड़का नहाएगा या तो उससे लड़की नहाएगी। लड़का नहाया तो कोई बात नहीं बोले, लेकिन अगर लड़की नहाई तो मुझे शर्म आएगी। तो ये था बेटा हमारा आज का जोक, जो आपको डेफिनेटली समझ में आया, पसंद आया और आप लोग बिल्कुल हंसे भी होंगे। तो बेटा ऐसे छोटे-छोटे जोक्स तो मैं आपके लिए लेके आऊँगा, बट ज़्यादा से ज़्यादा हमें दो बातें क्या करनी है, लेक्चर रेगुलर करना है और पढ़ाई रेगुलर करनी है, यही दो बातें हमें करना है। क्योंकि अगर आपने पढ़ाई किया तो कोई बात नहीं, लेकिन पढ़ाई नहीं किया तो दो बातें होंगी बेटा, मतलब आप सक्सेस भी नहीं होंगे और आपको काम करना पड़ेगा लाइफ में, बहुत हार्डवर्क करना पड़ेगा, आप लाइफ में अच्छी लाइफ नहीं जी पाएंगे आप, राइट। तो ऐसा था आज का हमारा लेक्चर, बहुत ही इंटरेस्टिंग लेक्चर था बेटा हमारा, जो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहा होगा, आपको समझ में आया होगा, आप कुछ बच्चे नए भी रहे होंगे। तो बेटा वेक्टर चैप्टर भी एक बार अच्छे से देख के आ जाओ, नहीं तो आगे कुछ समझ में आने वाला नहीं है। अब स्ट्रेट लाइन भी स्टार्ट हो चुका है, आज का हमारा सेकंड लेक्चर था और मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा कंटेंट लेके आऊँगा। मेरा आपको कमिटमेंट है, फिजिक्स का टेंशन आप बिल्कुल ऐसा छोड़ दीजिए। irshad sir आ गए मतलब फिजिक्स दिमाग में से निकाल डालने का। Physics is a very simple subject और उसको और सिंपल बनाने का काम मेरा है। आप सिर्फ लेक्चर देखिए और पढ़ाई कीजिए। लास्ट में इतना ही कहूँगा, अपने चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना भूलना नहीं है, क्योंकि हमें इससे ही मोटिवेशन मिलता है। तो ये हमारे लिए भी बेनिफिशियल है और जो आपके लिए भी बेनिफिशियल रहेगा। हैव नाइस डे बेटा, चलो थैंक यू।